आज रिलीज हो चुका है अरेंगल 2.0 न्यू एरा आप लोगों को मालूम है कि अरेंगल जो है वो नया आने वाला था और उसको इन लोगों ने रिस्ट्रक्चर किया है और जैसा कि वीडियो पी आप लोग देख पार है वीडियो जो चल रहा है आपके सामने स्क्रीन के उपर यह बहुत बड़ी न्यूज है और इससे भी बड़ी न्यूज है एक यहाँ पर जिसका हमको बेसबरी से इंतजार था यार पूरे की पूरे इंडिया को और मैं जब अभी उठा सुबे मैंने मैं क्या करना हूँ यार चार-पाथ दिन से पिछले उठते ही ना सुबे सर्च करता हूँ यूटूब पर जाकर PUBG Mobile Unband News आज मैंने जब PUBG Mobile Unband News सर्च किया तो मुझे कुछ ऐसा मिला सबके साथ में शेयर करना करना चाहता हूँ वह चीज को जो मैंने देखा है आज तो फाइनली PUBG Mobile Official ने रिस्पॉंड किया है PUBG Mobile Band के उपर और उस पर आप कैसे देख सकते है आप लोगों को जाना है Google Chrome के उपर जाकर आपको लिखना है PUBG Mobile India और जब आप PUBG Mobile India लिखो के वहाँ पर जाके जो यार जो न्यूज वाला सेक्शन होता है ना इस न्यूज वाला सेक्शन वो पूरा का पूरा भरा हुआ है और आप देख सकते हैं 58 minutes ago, 1 hour ago, 11 minutes ago सारे के सारे में पोस्ट कर रहे है और जो कि PUBG Mobile मतलब PUBG Mobile का जो corporation है जो PUBG Mobile का main website है PUBG.com वहाँ पे respond किया गया है PUBG Mobile ban के उपर और क्या respond किया उन लोगों ने मैं आप सब लोगों के सामने दिखाना चाहता हूँ PUBG.com वाले website को open करोगे guys, so यहाँ पे PUBG officials ने अपना respond किया है तो इसमें उन लोगो ने क्या लिखा है कि जो PUBG Mobile इंडिया में ban हुआ है security reasons की वज़ा से privacy का issue लगा था उनके उपर और हमारी government ने decision लिया तो हम सब को accepted था हम सब लोगों ने खेलना बन कर दिया और अभी finally उन लोगों ने respond किया कि वो global version फिर से इंडिया में नहीं launch कर रहे है और इंडिया के बना रहे है PUBG Mobile का जो सिर्फ इंडिया में चलेगा वो global version नहीं होगा मतलब इंडिया के लोग आपस में एक दूसरे के साथ खेल पाएंगे but हम लोगों को हमारी जो गेम है वो वापस मिल जाएगी so यह बहुत बड़ी good news है guys यह बहुत बड़ी good news है and मतलब यार जो भी बहुत ज्यादा you know crazy थे इस game को लेकर और बहुत ज्यादा sad थे कि यह बैन हो गया और हम नहीं खेल पा रहे है तो अभी उन लोगों के लिए बहुत अच्छी news है guys और यह बहुत बड़ी news है जो आज हम लोगों को मिली है so मेरे एसाब से शायद आने वाले 15 या 10 दिन के अं नहीं तो वो लोग एक नया वर्जन इंडिया को बना कर देंगे जिसमें सब चीजे सेम होगी same to same पहले जासा होगा but वो globally नहीं चलेगा वो सिर्फ इंडिया में चलेगा सबसे बड़ी news क्या निकल कर आ रही है guys जो PUBG Mobile जो PUBG Corporation का Tencent के साथ में you know एक tie-up था जो Tencent के साथ में म आईना का company है तो अभी Tencent का कोई रोल नहीं है इस इंडियान वर्जन में जो हम लोगों को मिलने वाला है तो बस pray करो guys कि जल्दी से जल्दी यह solution निकले और Indian government का approval मिल जाए इस नए वर्जन के लिए ताकि हम लोग इसको खेल पाए तो यार यह बहुत बड़ी news है guys hope आप स ज़्यादा sad थे उन सब के साथ share करो था कि उनका थोड़ा सा tension release हो जाए so pray करते है guys चलिए वापस से so मिलते हैं life dream के ओपर वन दे मातरम जै हिंद पीस आउट